दोस्तों, अगर आप Bhartiya State Bank के खाता धारक हैं और Bhartiya State Bank का mobile banking application YONO SBI इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में आसान तरीके से बताएंगे आप लोगों को कि किस तरीके से yono SBI को आप पहली बार इस्तेमाल करेंगे, यानी किस तरीके से इसमें आपको registration करना है। लेकिन उससे पहले आपके पास debit card होना चाहिए SBI का। अगर debit card नहीं है, इसका मतलब है कि आपके पास जो है internet banking कम से कम activate होना चाहिए। अगर internet banking activate किया है आपने तो जाहिर सी बात है कि आपने debit card से ही किया होगा। तो debit card आपके पास होना चाहिए, internet banking हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो चलिए, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से YONO SBI mobile application download कर लेनी है। डाउनलोड करिए या फिर अगर डाउनलोड कर रखा है पहले से तो उसको अपडेट कर लीजिए, लेटेस्ट अपडेट ही काम करेगा, नहीं तो तरह तरह के एरर देखने को मिलेंगे। एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके की welcome screen दिखेगी। उसके बाद आप पहुंचेंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज पे। यहाँ पर रजिस्टर नाउ दिख रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। रजिस्टर नाउ पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको सिम सेलेक्ट करने को बोलेगा। तो आप जो है अपना सिम सेलेक्ट करेंगे वही जो कि बैंक में लगा हुआ है, यानी कि बैंक में जो अपना मोबाइल नंबर दिया है वही नंबर यहाँ पर इस मोबाइल में लगा होना चाहिए और उसमें मैसेज जाने की फैसिलिटीज़ भी होनी चाहिए। फिर नेक्स्ट पर आप लोगों को क्लिक कर देना है सिम सेलेक्ट करने के बाद। जैसे ही नेक्स्ट पर आप लोग क्लिक करेंगे आपका जो सिम है वो वेरीफाई किया जाएगा बैंक की तरफ से कि बैंक में ये जो सिम कार्ड है या फिर ये जो नंबर है वो रजिस्टर्ड है या फिर नहीं, और अगर है तो कौन से अकाउंट से है। तो थोड़ी ही देर में आपको यहाँ पर मैसेज भेजी जाएंगी और उसके बाद आपका जो है वेरीफाई हो जाएगा सिम कार्ड। उसके बाद जैसे ही आपका सिम कार्ड वेरीफाई हो जाता है कुछ इस तरीके की इंटरफेस आप लोगों के सामने देखने को मिलेंगे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर हमारा जो है सिम कार्ड वेरीफाई हो चुका है। अब आपको यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि create your internet banking credential. अब आपको internet banking का जो है लॉगिन पासवर्ड वगैरह यहाँ पर बनाना होगा। अगर पहले से होगा तो आप जो है डायरेक्टली प्रोसीड कर पाएंगे। तो यहाँ पर सबसे ऊपर में आप जो है YONO with my register for YONO with my ATM card, सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पर आप लोगों को सेलेक्ट कर देना है, क्योंकि एटीएम कार्ड मैंने पहले ही कहा है कि आपके पास होना चाहिए। तो सबसे ऊपर वाले ऑप्शन को आप लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद अब अगला पेज आपके सामने होगा जो कि इस टाइप से होगा। अब सबसे ऊपर में आपको आपका अकाउंट नंबर दे देना है, फिर अकाउंट होल्डर का जो डेट ऑफ बर्थ है जो कि पैन कार्ड या आधार कार्ड में होगा वो दर्ज कर देना है और उसके बाद जो है नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो सबसे ऊपर में अपना अकाउंट नंबर दर्ज करिए, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर पर क्लिक करके आप लोग भरेंगे और उसके बाद जो है नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। जैसे हमने नेक्स्ट किया है ओटीपी हमारे नंबर पर आ चुका है।
चलिए हम उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज कर देते हैं और सबमिट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो ओटीपी आ चुकी है। तो चलिए अब ओटीपी दर्ज कर देते हैं और यहाँ पर हम नेक्स्ट कर लेते हैं। ओटीपी दर्ज किया और सबमिट पे क्लिक किया। जैसे ही सबमिट पे आप क्लिक करेंगे, अब बारी आती है ट्रांजैक्शंस राइट की। तो यहाँ पर सबसे ऊपर में आप लोगों को व्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप लोग मत क्लिक करिएगा, क्योंकि यहाँ पर अगर व्यू आप ले लेते हैं ट्रांजैक्शन राइट तो आप किसी भी तरीके की लेन देन ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। तो बेहतर होगा कि आप व्यू वाले ऑप्शन को सिलेक्ट ना करें, ठीक है। नहीं तो आप जो है यहाँ पर अपना जो है अकाउंट स्टेटमेंट खाली डाउनलोड कर सकते हो, अपने अकाउंट के बैलेंस को देख सकते हो और इसके अलावा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस किसी भी तरीके की आप नहीं कर सकते हो। दूसरे नंबर में लिमिटेड है तो उसको भी आप सिलेक्ट नहीं करेंगे, नहीं तो आप अपने ही अकाउंट में ट्रांजैक्शंस कर पाएंगे। फिक्स्ड डिपॉजिट आप कर सकते हो, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते हैं। तो बेहतर है कि last option full transactions right पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे। फुल ट्रांजैक्शंस राइट में आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे। अब यहाँ पर जैसे ही नेक्स्ट करेंगे आपको अपने एटीएम कार्ड के लास्ट के सिक्स डिजिट देने होंगे, इसलिए मैंने पहले कहा था कि आपको एटीएम कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर अपने एटीएम कार्ड के आखिरी के छः अंक दर्ज करेंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे दर्ज करके आपसे आपके एटीएम की पिन मांगी जाएगी। अब नया एटीएम कार्ड आया है तो आप किस तरीके से उसका pin generate कर सकते हैं घर बैठे, इससे रिलेटेड वीडियो हमने चैनल पर दे दी है। उस वीडियो को देखकर आप नए डेबिट कार्ड का पिन भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम डेबिट कार्ड के आखिरी के सिक्स डिजिट दे चुके हैं और जैसे ही हमने नेक्स्ट पर किया क्लिक, यहाँ पर देख सकते हो हम थोड़ा सा वेट करते हैं, यहाँ पर कुछ डिले हो रहा है और उसके बाद जो है देख सकते हो एटीएम पिन मांगा जा रहा है। तो अपना एटीएम पिन यहाँ पर दर्ज करके सबमिट करेंगे। जैसे ही एटीएम पिन दर्ज करके आप सबमिट करेंगे, अब बारी आती है internet banking के डिटेल्स यानी यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाने की। तो यहाँ पर हमने सबमिट किया और यहाँ पर चलिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और यहाँ पर देख सकते हो अब आपको अपने internet banking का यूज़र नेम पासवर्ड देना है। तो आप अपने ना अपने हिसाब से कोई भी यूज़र नेम बना लीजिए, यहाँ पर सबसे ऊपर में दर्ज करेंगे। पासवर्ड आप दूसरे नंबर पर दर्ज करेंगे और वही पासवर्ड आप तीसरे नंबर पर दर्ज करेंगे। पासवर्ड आप अपने हिसाब से बनाएंगे। एक कैपिटल लेटर होना चाहिए कम से कम और एक स्मॉल लेटर कम से कम होना चाहिए, कुछ डिजिट होना चाहिए वन टू थ्री फोर में से, और उसके बाद जो है आप स्टार हैश डॉलर में से कोई एक जो है स्पेशल कैरेक्टर यूज़ करेंगे, यानी कि एक कैपिटल लेटर कम से कम, कम से कम एक स्मॉल लेटर और उसके बाद कुछ डिजिट और स्पेशल कैरेक्टर आपको इस्तेमाल करना है, हैश डॉलर कुछ भी। जैसे मान लेते हैं कि कैपिटल ए दिया, स्मॉल बी दिया, वन टू थ्री फाइव सिक्स दिया और हैश दे दिया, इस तरीके से आपको बना लेना है। तो यहाँ पर यूज़र नेम अपने हिसाब से दर्ज करेंगे, पासवर्ड अपने हिसाब से सात आठ डिजिट, आठ डिजिट का कम से कम दर्ज करेंगे और दोबारा से वही पासवर्ड दर्ज करेंगे और आप जो है सबमिट करेंगे।
तो यहाँ पर हमने अपने मन से अपना यूज़र नेम और पासवर्ड दर्ज कर दिया है और इसको आप कहीं पे लिख के भी रख लीजिएगा, क्योंकि internet banking का यही यूज़र आईडी और पासवर्ड होगा आपका। और जैसे ही कंफर्म पर क्लिक करेंगे आपका जो है internet banking का यूज़र आईडी पासवर्ड बन गया है। अब आपको एम पिन दर्ज करना है, यानी कि अब से सेट करना है इस एप्लीकेशन का M PIN. Set M PIN पर क्लिक करेंगे, उसके बाद जो है आप टीएनसी को एक्सेप्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपसे जो है आपको एम पिन दर्ज करने को बोलेगा। तो यहाँ पर भी आप नया एम पिन दर्ज करेंगे, यानी कि अपने मन से कोई नया एम पिन बनाएंगे जो कि सिक्स डिजिट का होता है। जिस तरीके से आप यूपीआई पिन बनाते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पर सबसे ऊपर में अपना छः अंक का एम पिन दर्ज कर देना है और नीचे में भी वही एम पिन दर्ज करके आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपके बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक बार फिर से ओटीपी आएगी और उस ओटीपी को दर्ज करके जैसे ही सबमिट करेंगे आप सक्सेसफुली yono SBI में रजिस्टर कर जाएंगे। दोबारा से इस एप्लीकेशन में आप लॉगिन करने के लिए अपना जो है यही एम पिन दर्ज करेंगे और आप सक्सेसफुली इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाइएगा। तो इस तरीके से आप SBI के yono SBI application में registration कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.